Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ लेके आई हूँ 7daychallange। आपका चेहरा इतना ज़्यादा गोरा हो जाएगा, आपका, आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना स्किन की, वो सारी ख़त्म हो जाएगी। मैं आपको गारंटी से बता रही हूँ, बस 7 दिन आप जो मैं बताऊँ ना वो वो चीज़ ट्राई कर लो। गाइस मैं बता रही हूँ, आपका स्किन टोन इतना ज़्यादा चमक जाएगा। और आप कहीं फंक्शन शादी में जा रहे हो उससे पहले 7 दिन पहले ये वाली रेमेडियाँ यूज़ कर लेना। मैं आपको डेली रेमेडी शेयर करूँगी और किस तरीके से अप्लाई करना है, कैसे यूज़ करना है, वो सारी ट्रिक बताऊँगी। बट वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें। अगर आपको अपना चेहरा एकदम इस तरीके से चमकाना है कि आप लोग आपको कमेंट करें कि आपने ये प्रोडक्ट कहाँ से यूज़ किया है, आप पार्लर भी जाके आए हो, आप घर बैठे बहुत ही अच्छा facial लुक पा सकते हो। करना कुछ नहीं है, सारी चीज़ें मैं बता दूंगी। सबसे पहले दूध डाला है, दूध को मैंने देख सकते हैं गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। इस तरीके से आपको पता है दूध हमारी स्किन को फेयर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जो मैं चीज़ें डालूंगी ना वो सारी facial की जो हम लोग यूज़ करते हैं ना वही रहेंगी। हल्दी डाला है, हल्दी पता है आपको ब्राइडल लुक जो आता है ना, इस तरीके से ब्राइडल का जो चेहरा चमकता है ना उस टाइम, वो इसी यही राज होता है कि आप लोग हल्दी का यूज़ करते हैं। इस तरीके से हल्दी डाल दी है, हल्दी थोड़ी सी और डालेंगे हम लोग इसके अंदर, दूध के अंदर। हम लोग हल्दी का दूध नहीं बना रहे हैं गाइज, हम लोग रेमेडी बना रहे हैं इस तरीके से। थोड़ी सी हल्दी और डाली है, इससे जो लुक आता है ना एक दिन में नहीं आएगा ये, जो आपका जो आप चाहते हो ना, जो कलर चाहते हो या आप जो हमारी स्किन पे जो चमक चाहते हो, या आप सोच रहे हो कि एक साथ ही मैं एकदम गोरा हो जाऊँ, मेरी स्किन बहुत अच्छी हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होगा केवल एक दिन में। मैं आपको बोल रही हूँ कि मैं आपके साथ 7 दिन चैलेंज कर रही हूँ। अगर आपने जो जो रेमेडी मैंने बताई है ना वो यूज़ कर ली गाइस, आपका जो कलर है ना और आपका जो स्किन टोन है, जो भी दिक्कत है पिंपल्स की है या ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल है, सारी ख़त्म हो जाएगी। यहाँ हल्दी डाला था केवल और दूध डाला था। इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में डालेंगे आटा। आटा हमारे ब्लैक हेड्स को हटाने का बहुत ही अच्छा यूनिक एक तरीके से नुस्खा है। आप अगर ब्लैक हेड्स की आपके बहुत ही ज़्यादा समस्या है तो आप आटा यूज़ करें इस तरीके से। तो यहाँ डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो रेमेडी है ना इतनी ज़्यादा यूनिक है ना कि आप एक दो बार इसको यूज़ करोगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर दिखेगा। ऐसा नहीं है कि मैं आपको 7 दिन यही बताऊंगी कि यही यही रेमेडी यूज़ करनी है, नहीं गाइज़, मैं आपको एक ऐसी ऐसी रेमेडी यूज़ करना बताऊंगी कि आप नेचुरल तरीके से ग्लो भी कर सकते हैं अपना चेहरा और चेहरा इतना ज़्यादा चमक जाएगा। मैंने खुद को खुद ने ट्राई किया है ना, तो मुझे खुद को फ़र्क पता पड़ा है, तभी मैंने आपके साथ रेमेडी शेयर की है। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैं आपको खुद चैलेंज करके बता रही हूँ कि अगर आपको फ़र्क नहीं दिखे ना 7 दिनों में जो जो मैं रेमेडी बताऊंगी, तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हो कि दीदी आपने जो बताया वो बिल्कुल भी असर नहीं किया है चेहरे पे। तो यहाँ देख सकते हैं बहुत लोगों को दिक्कत होती है कि हल्दी हमारे चेहरे पे लगाने के बाद में हल्दी का कलर आ जाता है। गाइस ऐसा कुछ नहीं है, एक ऐसी हल्दी भी आती है जो आप रेमेडीज़ में यूज़ कर सकते हो, वो भी ला सकते हैं हल्दी। अगर नहीं है तो नॉर्मल जो घर की हल्दी है ना वो ला सकते हैं। बस अगर आपको हल्दी का ज़्यादा कलर नहीं चाहिए तो आप थोड़ी यानी कम हल्दी डाल सकते हो, उससे भी आपका कलर नहीं आएगा। एक बार साबुन लगा के धुलोगे ना चेहरा एकदम गोरा हो जाएगा। तो यहाँ डाला चीनी, चीनी एक चीनी स्क्रबिंग का काम करता है।
अगर गाइस वीडियो समझ में नहीं आए तो आप एक तरीके से पीछे करके अच्छे से देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी चीज़, एक भी चीज़ मिस कर दे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। सारी चीज़ें डालना है इसके अंदर। इस तरीके से इसको अच्छे से फेंट लेंगे एक तरीके से, जिस तरीके से हम लोग कोई कढ़ी बनाते हैं, इस तरीके से कोई पेस्ट बनाते हैं, उस तरीके से इसको घुमा लेंगे अच्छे से इस पेस्ट को। इस पेस्ट को आप नहीं, अपनी फैमिली के साथ भी शेयर करें, सभी को बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाई देखने को मिलेगा। तो मैंने खुद के लिए नहीं बनाया, पूरी फैमिली के लिए बनाया, अपनी मम्मी के लिए भी, बहन के लिए भी। और इसको ऐसा नहीं है कि लेडीज़ यूज़ कर सकती है, इसको जेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं और बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ डाला है चावल का आटा। चावल का आटा तो आपको खुद को पता है कितना ज़्यादा बेनिफिशियल, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारी स्किन टोन को सुधारने में। सबसे ज़्यादा हेल्पफुल जो चावल का आटा है ना वही करता है। बहुत लोग चावल का आटे का जो पानी होता है लास्ट में जो रखते हैं उसका भी इस तरीके से स्क्रबिंग करते हैं, चेहरे को धुलते हैं उससे। तो मैंने यहाँ चावल का आटा अप्लाई किया। ये जो सारी चीज़ें डाली है ना, मैं गाइस गारंटी से बता सकती हूँ, एक बार लगा लोगे ना आप, आप इस रेमेडी को डेली बना के लगाओगे। तो यहाँ देख सकते हैं मेरा चेहरा एकदम डल है, तो मैंने भी सोचा कि सात दिन का मैं भी चैलेंज ले लेती हूँ और हमारे भी घर में शादी है तो मैं भी सोच रही हूँ कि थोड़ा चेहरे को अच्छे से चमका लेती हूँ। इस तरीके से देख सकते हैं मैं भी सात दिन इसको अप्लाई करूँगी आपके साथ साथ और देखती हूँ मेरे चेहरे पे कितना अच्छा रिजल्ट दिखाई देता है और मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके से इसको अप्लाई करना अपने चेहरे पे। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने इस जो पेस्ट बनाया ना इसको इस तरीके से चेहरे पे लगाना, हल्का हल्का थोड़ा रगड़ के लगाना। ऐसा नहीं है कि आप जस्ट लगा लो और उसके बाद में रख लो थोड़ा मोटा मोटा करके। इस तरीके से अच्छी थोड़ी मसाज भी करनी है चेहरे की और उसके बाद में इस तरीके से उसको लगाना है। अगर आपने ये रेमेडी लगा ली ना, सात दिन तक अच्छे से लगा ली इन सब चीज़ों को, तो मैं आपको एक चीज़ गारंटी से बता सकती हूँ कि आपको पार्लर जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग को, लोगों को, लोग आपको एक दो दिन में बोलना स्टार्ट कर देंगे कि आपने अपने चेहरे पे क्या लगाना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि ये जो ये जो रेमेडीज़ है ना, ये मेरी मम्मी की है, बहुत ही स्पेशली है। मेरी मम्मी का कलर एकदम फेयर है, कलर है और एकदम उनके जैसे पिंपल्स वगैरह कुछ नहीं होते हमेशा, क्योंकि वो रेमेडीज़ अप्लाई करती है अपने चेहरे पर। तो यहाँ इसलिए मैंने भी सारी ट्रिक उन्हीं के लिए और बहुत ही अच्छी है ये ट्रिक, मैंने भी बहुत बार ट्राई किया, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं इसको अच्छे से लगा लेंगे चेहरे के ऊपर और गले के ऊपर भी अच्छे से लगा लेते हैं। जैसे गला हमारा थोड़ा काला काला दिखता है और चेहरा थोड़ा गोरा हो जाता है तो भी अच्छा नहीं लगता। इस तरीके से ये रेमेडी बहुत सारी बच गई है, तो मैंने तो अपने चेहरे पे लगा लिया है, तो आपको भी इस तरीके से लगाना और सुखाना है। सूखने के बाद में देख सकते हैं मेरी अच्छी तरीके से सूखी नहीं है, यानी कि थोड़ी थोड़ी जगह पे इस तरीके से देख सकते हैं अच्छे से सूखी नहीं है। जो ऊपर वाली लेयर है और जो साइड वाली है वो सूख गई और बीच में से नहीं सूखी है, तो इसको अपोजिट साइड हम लोगों को हटा लेना है। यहाँ मैंने हटा लिया है और चेहरे का जो रिजल्ट देख सकते हैं वो आ गया है। और ये तो रिजल्ट कुछ भी नहीं है, ये तो मैंने लगाने के जस्ट बाद में दिखाया था। इसका रिजल्ट थोड़े दिन बाद में दिखाई देता है, एक दिन बाद में दिखाई देता है। तो एक दिन बाद में मेरा चेहरा एकदम खिला खिला हो जाएगा और आपका भी ऐसे हो जाएगा। तो सात दिन के चैलेंज में कल कोई नई रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको रेमेडी कैसी लगी। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.